Hello everyone, welcome to PKP. हम ईवीएस की सीरीज़ देख रहे हैं जो कि प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो ये कौन सी सीरीज़ है? 2016 February की सीरीज़ है, जिसमें आपका कंटेंट प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस हो चुका है। और इस लेक्चर में हम क्या करेंगे, 2016 February में जो भी Pedagogy आया हुआ है ईवीएस में उसको डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चंस के साथ। पहला क्वेश्चन है आपका, क्लास फिफ्थ की शिक्षिका एक एल्यूमिनियम फॉइल लेती हैं और पानी में डाल देती हैं एवं दिखाती हैं कि वह ऊपर तैरता है। फिर वह फॉइल को मरोड़ कर जोर से दबाती हैं यानी निचोड़ती हैं और फिर से पानी में डालती हैं तथा शिक्षार्थियों को दिखाती हैं कि वह डूबता है। बाद में वह शिक्षार्थियों को यह सोचने और कारण देने के लिए कहती हैं कि ऐसा क्यों हुआ। इस प्रश्न का उत्तर देने में निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्रमण कौशल का विकास या प्रयोग किया जाएगा, ठीक है। तो मीन्स बच्चों में किस टाइप की स्किल्स यहाँ पर देखी जा रही है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर पढ़ना है वर्गीकरण, अवलोकन, मापन और परिकल्पना, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चे क्या करेंगे, अपनी हाइपोथेसिस लगाएंगे, ठीक है, परिकल्पना करेंगे, वो सोचेंगे इसके बारे में, ना तो वो मेजरमेंट कर रहे हैं, ना तो वो ऑब्जर्व कर रहे हैं, ना वो क्लासीफाई कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या होगा करेक्ट ऑप्शन आपका, परिकल्पना, हाइपोथेसाइजिंग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षा शास्त्र के संबंध में सिवाय के निम्नलिखित सभी वांछनीय अभ्यास हैं, ठीक है। मीन्स सारे ही जरूरी हैं किसी एक को छोड़कर। अब वो किसे छोड़कर है ये देखो, बच्चों की असीमता यानी व्यक्तित्व का पोषण करना, ठीक है, तो ये तो जरूरी है। वास्तविक अवलोकन के स्थान पर पाठ्य पुस्तकीय ज्ञान की श्रेष्ठता को स्वीकार करना, तो ईवीएस क्या कहता है कि बुक के साथ साथ लाइफ के साथ भी उसको बाहरी दुनिया से भी रिलेट करके बच्चों को सिखाना ही ज़रूरी है। तो ये क्या है, इस चीज़ को ये गलत मान रहा है, ठीक है। अभी देख लेते हैं और पाठ्य वस्तुओं और संदर्भों की बहुलकता को बढ़ावा देना, ठीक है। आलोचनात्मक चिंतन और समस्या समाधान के लिए क्षमता संवर्धन करना, तो ये भी सही है। तो इसमें आप क्या देख रहे हो, इन्होंने क्या बोला था कि सभी वांछनीय अभ्यास है सिवाय एक के, तो ये ज़्यादा वांछनीय नहीं है, मीन्स ज़्यादा डिजायरेबल नहीं है, ठीक है, क्योंकि ईवीएस ज़्यादा डिजायर करता है किस चीज़ के लिए कि बच्चों को बाहरी दुनिया से रिलेट करके तब पढ़ाया जाए। तो ऑप्शन नंबर टू इसके लिए करेक्ट आंसर होगा। सिक्सटी थ्री क्वेश्चन देखते हैं। महेश क्लास फोर्थ के शिक्षक हैं, वो वृक्ष संरक्षण की अवधारणा पर बहुत बार हर साल लगभग ये क्वेश्चन आता है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट समझना, मतलब हर साल इसका एक क्वेश्चन आपको मिलना ही मिलना है, ठीक है। और हमेशा याद रख लेना कि इसका एक ही है कि बच्चे पौधे लगाएं, उसको देखें और उसके बाद वो उससे मोटिवेट हों, ठीक है। तो हमेशा इसके लिए याद रखना है कि कोई भी टॉपिक और पढ़ना ही नहीं है, आपको फर्स्ट आंसर यहाँ पर करना है, ठीक है। हमेशा फर्स्ट नहीं, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन कौन सा ऑप्शन है ये वो देखना है, ठीक है। तो ये हमेशा आता है इस टाइप का क्वेश्चन।
तो यहाँ पर क्या बोला, एक पौधे को अपनाने और उसका पोषण करने के लिए प्रत्येक शिक्षार्थी को अभिप्रेरित करना, ऑप्शन नंबर वन। पोस्टर प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए शिक्षार्थियों को प्रोत्साहित करना, ये भी सही है। समूह चर्चा के लिए शिक्षार्थियों के समूह बनाना, वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन करना, सारे सारे ही सही हैं, लेकिन जो सर्वाधिक उपयुक्त है उसकी बात कर रहा है तो ऑप्शन नंबर वन आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिक्सटी फोर देखिए आप, पर्यावरण अध्ययन में बच्चे शिल्पकला और चित्रकला, ठीक है, यानी आर्ट एंड क्राफ्ट्स को समूह में सीखना विशेष रूप से पसंद करते हैं क्योंकि यह सहपाठी अधिगम को बढ़ावा देता है, ठीक है, यह सामाजिक अधिगम को बेहतर बनाता है। जब बच्चों की सृजनात्मक की प्रशंसा की जाती है तो वे खुश हो जाते हैं, ठीक है, वह उसके प्रति प्रेरित भी होते हैं। यह क्लास में अनुशासन को बढ़ाता है। तो आपके अकॉर्डिंग इसमें क्या करेक्ट आंसर लग रहा है आपको? अनुशासन की बात बच्चों के साथ नहीं करना है आपको, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसमें तीनों ये सही लग रहे हैं, तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन कौन सा हो जाएगा करेक्ट आंसर, टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कौन कौन सा? सहपाठी अधिगम को बढ़ावा देना यानी कि पीयर लर्निंग, एक ग्रुप में पढ़ाई करने को बेहतर बनाता है, सोशल लर्निंग को ये प्रमोट करता है, ठीक है। और इससे क्या होता है, आ, बच्चे जो हैं, बच्चों की सृजनात्मकता की प्रशंसा की जाती है तो वे क्या होते हैं, खुश होते हैं और इससे क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा वो मोटिवेट होते हैं। इसीलिए कहते हैं बच्चों को अप्रिसिएट करो डिप्रिसिएट करने की जगह, ताकि अगर आप वो थोड़ा कम अच्छा करेंगे और आप उनको अप्रिसिएट करोगे तो फिर से और अच्छा करने की कोशिश करेंगे, लेकिन वहीं पर आप उन्हें डिप्रिसिएट कर दोगे तो थोड़ा सा उनका मन उदास हो जाता है और वो छोड़ते हैं, सोचो ठीक, छोड़ो इसे, ठीक है। तो इसलिए बच्चों को हमेशा आपको अप्रिसिएट करना है। तो ए बी सी इसका करेक्ट ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, प्रयोग करना, ठीक है, एक्सपेरिमेंटेशन की बात हो रही है यहाँ पर। आकलन का एक संकेतक है, ठीक है, असेसमेंट का क्या है कि ये इंडिकेटर है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रयोग करने संबंधी संकेतन का आकलन करने का सबसे उपयुक्त तरीका है, ठीक है, कौन कौन सा कह रहे हैं, क्रिएटिव राइटिंग, सृजनात्मक लेखन, डिमॉन्स्ट्रेशन यानी प्रदर्शन विधि, हस्तपरक गतिविधि या चित्र पठन, ठीक है, हैंड्स ऑन एक्टिविटी। तो ये भी क्वेश्चन आपका बहुत बार पूछा जाता है, तो इसमें भी याद रखना आप हमेशा हैंड्स ऑन एक्टिविटी जो होती है वो एक्सपेरिमेंटेशन में सबसे उपयुक्त तरीका होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, hands on activity. Next question देखिए सिक्सटी सिक्स नंबर, प्राथमिक क्लास में शिक्षार्थियों के पास अनेक प्रकरणों में अनेक वैकल्पिक अवधारणाएं होती हैं, जैसे सजीव निर्जीव, जल चक्र, पौधे आदि। इन वैकल्पिक अवधारणाओं के स्रोत हो सकते हैं, ठीक है, परिवार एवं समुदाय, पाठ्य पुस्तकें और अन्य पुस्तकें, शिक्षक, कहानियाँ और कविताएं, ठीक है। तो क्या बोला गया, जो प्राथमिक क्लास के, प्राइमरी क्लास के बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, उनके पास क्या होता है, बहुत सारे कॉन्सेप्शंस होते हैं, बहुत सारे टॉपिक होते हैं, जैसे सजीव निर्जीव क्या है, लिविंग नॉन लिविंग क्या है, वाटर साइकिल क्या है, प्लांट क्या है, ठीक है। तो ये जो सोर्सेज हैं इन वैकल्पिक अवधारणाओं के स्रोत हो सकते हैं। तो ये स्रोत क्या हो सकते हैं, मतलब वो कहाँ से इनको मिल सकते हैं। तो इसमें आपको देखो तो चारों ही ऑप्शन क्या हैं, करेक्ट लग रहे हैं, क्योंकि फैमिली या कम्युनिटी से मिलते हैं, टेक्स्ट बुक से, अदर बुक से भी मिल सकते हैं उनको, टीचर से मिलते हैं, स्टोरीज और पोएम से मिलते हैं। तो ऑप्शन चारों ही करेक्ट हैं, तो ऑप्शन नंबर वन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पर्यावरण अध्ययन में विषय वस्तु थीम आधारित उपागम को अपनाने के समर्थन में निम्नलिखित में से कौन सा तर्क सबसे अधिक सशक्त है? ठीक है, क्या बोल रहा है, which one among the following is the strongest argument in favour of adopting a theme based approach in EVS। किसकी बात कर रहा है, थीम बेस्ड अप्रोच की बात कर रहा है। ठीक है, तो कौन सा सबसे अधिक सशक्त है? देखो यहाँ पर, यह शिक्षण को अधिक रोचक और गतिविधि आधारित बनाने में मदद करता है। यह अवधारणाओं, मुद्दों और कौशलों के बृहत विस्तार को सम्मिलित करने में मदद करता है। यह विषय सीमाओं को नरम बनाने और संपूर्णता में ज्ञान को प्राप्त करने में मदद करता है। यह पाठ्य योजनाओं को एक ढांचा प्रदान करने और शिक्षण को अधिक प्रभावी बनाने में मदद करता है। तो आप क्या देखोगे, ये क्या करता है, हेल्प करता है किसमें, जो भी विषय सीमा है यानी कि सब्जेक्ट की बाउंड्रीज है उनको क्या करता है, ये सॉफ्ट यानी नरम बनाने में और संपूर्णता में ज्ञान को प्राप्त करने में मदद करता है। कौन, जो भी विषय वस्तु थीम आधारित उपागम होते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्राथमिक क्लास में पर्यावरण अध्ययन को सिखाने सीखने में कहानियाँ एक महत्वपूर्ण पहलू हैं। ठीक है, पर्यावरण अध्ययन को सीखने सिखाने में कहानियाँ क्या है, एक महत्वपूर्ण पहलू हैं। पर्यावरण अध्ययन के क्लास में कहानी सुनाने की शिक्षण कौशल के रूप में सम्मिलित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे कम उपयुक्त कारण है? ठीक है, अब देखो छोटे से बच्चे होते हैं तो उनको कैसे सिखाया जाता है, ज़्यादातर स्टोरीज बेस्ड सिखाया जाता है ना, या फिर उनको कोई एक्टिविटी करके सिखाई जाती है, है ना, कोई ड्रामा इस टाइप का, तो उन्हें जल्दी से समझ आता है। तो वही कह रहा है कि इसमें कौन सा सबसे कम उपयुक्त कारण है ऐसा करने का। तो देखो यहाँ पर कहानियाँ अनेक विषय क्षेत्रों को छूती हैं, ये बात तो सही है। कहानियाँ क्लास मैनेजमेंट में हेल्प करती हैं, ठीक है, तो ये तो जब मैनेजमेंट की बात आ जाएगी, स्टोरेज होगा, तो बच्चे बहुत ही उत्साह के साथ सुनेंगे उसको, है ना, बहुत मन लगा के। ठीक है, कहानियाँ पर्यावरण अध्ययन अवधारणाओं से संबंध जोड़ने के लिए संदर्भ उपलब्ध कराती हैं, ये भी सही है। कहानियों में व्यक्तियों के अनुभव शामिल होते हैं, बिल्कुल सही। ठीक है, तो आप क्या देखोगे, सबसे कम उपयुक्त की अगर बात करते हैं तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू, यानी stories help in class management. ठीक है, तो ये थोड़ा सा क्या होगा इसका मतलब है, लेकिन सबसे कम उपयुक्त की बात कर रहा है तो आपका option number two correct answer होगा। 85 नंबर देखिए, पर्यावरण अध्ययन पाठ्य पुस्तक की विषय वस्तु में परिभाषाओं और व्याख्यानों को दूर रखा जाना चाहिए।
रट कर सीखने को हतोत्साहित करना चाहिए। बच्चों को प्रश्न करने और खोजने का मौका मिलना चाहिए। बच्चों को केवल लिखित जानकारी दी जानी चाहिए, तो ये तो बिल्कुल गलत लग रहा है। परिभाषाओं और व्याख्यानों को दूर रखा जाना चाहिए, बिल्कुल, क्योंकि बच्चे क्या होते हैं जो छोटी क्लास में हैं, जितना आप उन्हें करके सीखो या उनको कहोगे सर्च एंड लर्न, आप उसे खोजें और सीखें, करके देखें, तो ये सब चीज़ें जो है बच्चों को बहुत अच्छे से ही समझ आती हैं। तो पर्यावरण अध्ययन में डेफिनेशन, डिस्क्रिप्शन, ये सब चीज़ें अवॉइड करना होता है और ज़्यादा रिटर्न इन्फॉर्मेशन भी अवॉइड करना होता है। ज़्यादातर उन्हें क्या करना है, रटाफिकेशन भी नहीं करवाना है, ठीक है। रट कर सीखने को हतोत्साहित करना है, ठीक है, डिस्करेज करना है उनको, इनकरेज नहीं करना है, मीन्स रटना नहीं है चीज़ों को। और तो आप ऑप्शन नंबर क्या देखोगे जो आपको करेक्ट लग रहा है इसमें, ये भी सही है, दूर रखा जाना चाहिए, बिल्कुल सही, हतोत्साहित करना चाहिए रटने के लिए, बिल्कुल सही, खोजने का मौका देना चाहिए, बिल्कुल सही, लेकिन लिखित जानकारी ये गलत हो गया। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसमें ए बी सी तीनों ही हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 86, निम्नलिखित में से कौन सा कथन आकलन प्रक्रियाओं के बारे में सबसे कम उपयुक्त। देखो यहाँ पर क्वेश्चन जो आपका ईवीएस में आता है ना, या तो सबसे कम या तो सबसे अधिक आता है। आपको लगेगा कि हाँ ये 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 भी सही है, लेकिन उसमें ये भी तो देखा करो कौन, ठीक है, प्लस पॉइंट किसमें है ज़्यादा, पॉजिटिव वेब्स कौन दे रहा है, ठीक है, तो ये चीज़ें आपको देखना होता है। सीखने के संकेतकों और उपसंकेतकों की सूची बनाना रिपोर्टिंग को अधिक विस्तृत बनाता है, ठीक है। अब देखो क्या करना कह रहा है, सीखने के संकेतक और उपसंकेतक की पहले आप सूची बनाओ, ठीक है, उसकी एक रिपोर्ट तैयार करो, रिपोर्टिंग को अधिक विस्तृत बना रहा है। ठीक, अच्छा और बहुत अच्छा जैसी टिप्पणियाँ बच्चे के सीखने के बारे में एक समझ प्रदान करती हैं, ये तो सही है। बच्चों को पोर्टफोलियो में केवल उनके सबसे बेहतर कार्य ना होकर सभी तरह के कार्य होने चाहिए, ठीक है। बच्चे को निजी विवरण और व्यक्तित्व पृष्ठ पोषण देना वांछनीय अभ्यास है। क्या कह रहा है, giving personal details and individual feedback to a child is a desirable practice, ठीक है। तो पर्सनल डिटेल्स वाली बात आ गई तो ये क्या होगा आपका, इनकरेक्ट हो जाएगा। और क्या बोल रहे हैं, केवल बेहतर कार्य ना होकर सभी तरह के कार्य होने चाहिए, किस में, पोर्टफोलियो में, ठीक है। तो ये भी क्या होगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। तो आप देखोगे जो सबसे सॉरी, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा इसमें, टू हो जाएगा, क्योंकि आ, ये भी सही है और मीन्स यहाँ पर इन्होंने क्या बोला था, सबसे कम वाली बात कही थी, ठीक है, तो सबसे कम जो है ये वाली बात हो जाएगी। ठीक, अच्छा और बहुत अच्छा जैसी टिप्पणियाँ बच्चे के सीखने के बारे में एक समझ प्रदान करती हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। 86 का ऑप्शन नंबर टू क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, जो कि सबसे कम उपयुक्त है, ठीक है।
नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते हैं 87 नंबर क्वेश्चन, क्या आपने अपने घर या स्कूल के आसपास जानवर देखे हैं जिनके छोटे बच्चे हैं? अपनी नोटबुक में उनके नाम लिखिए। इस प्रश्न के माध्यम से किस प्रक्रम कौशल का आकलन किया जा रहा है? ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, परिकल्पना एवं प्रयोग करके देखना है, न्याय के लिए सरोकार, अवलोकन एंड रिकॉर्डिंग, वर्गीकरण एवं चर्चा। तो बहुत ही ईजी लग रहा है कि क्या करना है इसमें, जब कह रहे हैं कि आसपास देखें और उसके बाद उसको लिखें, लिखें का मतलब क्या, रिकॉर्ड करें, और देखें का मतलब क्या, अवलोकन करें। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका क्या लग रहा है, करेक्ट आंसर लग रहा है। तो 87 का क्या हो जाएगा, option number three correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं 88 नंबर क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन की अंतःविषयी प्रकृति पर्यावरणीय मुद्दों को द्वारा संबोधित किया जाता है। ठीक है, देखिए यहाँ पर कह रहा है जो पर्यावरण अध्ययन की अंतःविषयी प्रकृति है वो पर्यावरणीय मुद्दों को डैश द्वारा संबोधित करती है। किसके द्वारा संबोधित करती है? तो पर्यावरण में, पर्यावरण अध्ययन में आप क्या-क्या चीज़ें पढ़ते हो? ठीक है, तो पर्यावरण अध्ययन में स्टार्टिंग में ही मैंने बता रखा है आपको, ठीक है, कि हमेशा यहाँ पर साइंस, सोशल साइंस, ठीक है, और ईवीएस, पर्यावरण शिक्षा, तीनों ही चीज़ें यहाँ पर शामिल की जाती हैं। तो विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा की विषय वस्तु और पद्धति के प्रयोग द्वारा संबोधित करती है क्या, पर्यावरण अध्ययन की अंतःविषयी प्रकृति। ठीक है, तो याद रखना विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण तीनों ही किस में आ जाती हैं, पर्यावरण की अंतःविषयी प्रकृति में, यानी कि इन्वायरमेंटल इश्यूज कंटेंट में ये आ जाती हैं, इंटरडिसिप्लिनरी नेचर में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो, क्वेश्चन नंबर 89 है, कह रहा है क्लास फिफ्थ ए के शिक्षक एक सवाल देते हैं। सवाल क्या है वो देखो, पेड़ों के पांच लाभ लिखिए, जबकि क्लास फिफ्थ बी के शिक्षक निम्न सवाल देते हैं, क्या होगा अगर धरती पर कोई पेड़ ना हो, इन सवालों की प्रकृति कैसी है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, ऑप्शन पढ़ना है। ए मुक्त अंत वाला अभिसारी है और बी बद्ध अंत वाला अपसारी है। ठीक है, मीन्स कह रहा है कि जो ए है वो ओपन एंडेड है, कन्वर्जेंट है। कन्वर्जेंट का मतलब क्या हो रहा है, जो सब एक जगह आकर कन्वर्ट हो रहे हों। ठीक है, और अपसारी का मतलब क्या है, डाइवर्जेंट है, बद्ध अंत वाला यानी कि क्लोज्ड एंडेड है, ये क्या कर रहा है, फैला रहा है। ठीक है, तो अब यहाँ पर देखो कन्वर्ज और डाइवर्ज का मतलब आपको समझ आ गया होगा। तो यहाँ पर देखो क्या लग रहा है आपको, अगर ऑप्शन आप देखते हो तो आ, पेड़ों के पांच लाभ लिखिए, कैसा लग रहा है आपको, किस टाइप का ऑप्शन लग रहा है ये। ठीक है, तो आप क्या देख रहे हो यहाँ पर, एक ऐसा है बद्ध अंत वाला, क्लोज्ड, सिर्फ पता है, ठीक है, कि पांच लाभ क्या क्या होते हैं, उनको फटाफट उसने लिख दिया। ठीक है, यानी कि क्लोज एंडेड है। कैसा है, कन्वर्जेंट है, आकर एक जगह सब जल्दी जल्दी लिख दिया। ठीक है, फिर उसके बाद क्या कह रहा है, क्या होगा अगर धरती पर कोई पेड़ ना हो, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, सबके विचार अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है। तो जब सबके विचार अलग-अलग होंगे, इसीलिए क्या बोला गया, ओपन एंडेड, मुक्त अंत वाला, यानी कि सब अलग-अलग बातें यहाँ पर बताएंगे कि सबके अपने अपने व्यूज होंगे यहाँ पर, ठीक है। और कैसा है, अपसारी है, मीन्स डाइवर्जेंट थॉट्स, यहाँ पर अलग-अलग बातें निकल के आएंगी। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें इस टाइप की कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो आपको समझ के रखना है कि कोई चीज़ें जो डायरेक्टली लिखने वाली बात होती हैं वो कैसी होती हैं, क्लोज एंडेड होती हैं, अभिसारी होती हैं, और जो भी सोच समझ कर आंसर करने वाली बात होती है जिसमें सबके अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू हो सकते हैं, वो कैसा होता है, मुक्त अंत वाला, ओपन एंडेड और अपसारी होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है नाइन्टीज नंबर क्वेश्चन। क्लास फर्स्ट में पर्यावरण अध्ययन में शिक्षार्थियों के आकलन के बारे में निम्नलिखित में कौन सा या से सत्य हैं, ठीक है। तो आपको पता है ईवीएस, अ, क्लास सेकंड में हो, फर्स्ट और सेकंड में होता नहीं, किस में होता है, थर्ड में होता है। लेकिन यहाँ पर बोला गया कि पर्यावरण अध्ययन में शिक्षार्थियों के आकलन में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है, देख लेते हैं। मौखिक परीक्षाएं क्यों कि हो सकता है कि बच्चे लिखने में सक्षम ना हों। ड्राइंग क्योंकि बच्चों को इसमें आनंद आता है। शिक्षकों को अवलोकन और रिकॉर्डिंग, किसी को ना रोकें नीति को ध्यान में रखते हुए आकलन की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो अब आप क्या देख रहे हो यहाँ पर, क्लास फर्स्ट में पर्यावरण अध्ययन में शिक्षार्थियों के आकलन के बारे में कौन सा कथन सत्य है, ठीक है। Which of the following is are true about assessing learners in EVS class one. तो मौखिक परीक्षाएं, छोटे बच्चे होते हैं, ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि बच्चे लिखने में सक्षम ना हो, छोटी क्लास के बच्चे हैं, हो सकता है कि वो ना लिख पा रहे हों, ठीक है। तो क्या करना है, उनसे ओरल टेस्ट ज़्यादा करने हैं, ड्राइंग करवाओ बच्चों से, ठीक है। टीचर्स क्या करें, ऑब्जर्व करें और खुद ही रिकॉर्ड करें। तो ये तीनों तो इसमें क्या लग रहे हैं, करेक्ट हैं, ठीक है, सत्य हैं। लेकिन डी इसका इनकरेक्ट है, असत्य है। तो ऑप्शन नंबर कौन होगा इसका, फोर्थ करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसमें ए बी सी तीनों ही आपके करेक्ट माने जाएंगे। तो इस तरीके से आपका ये फिफ्टीन नंबर, अ, फिफ्टीन Pedagogy के क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाते हैं, जो कि EVS February 2016 में आए हुए हैं, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे सितंबर 2016 में जो आए हुए क्वेश्चंस हैं उनके बारे में देखेंगे, ठीक है। तो आप ये सीरीज, अ, अच्छे से करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.